मैं हूँ स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुंबई में एक तेज रफ्तार ट्रक ने दो गाड़ियों को टक कर मारते हुए फ्लाई ओवर से सुरक्षा दिवाल तोड़ते हुए नीचे गिर गई है वेस्टेन एक्सप्रेस हाइवे पर विले पारले के पास ये भयाना खासा हुआ है बताया जा रहा है कि ट्रक बोरे वली से बांदरा की तरफ जा रहा था तभी फ्लाई ओवर पर ट्रक अनंत्रित हो गया और सुरक्षा दिवाल तोड़ते हुए नीचे गिर गया ये दो अन्यवाहनों को भी टक कर मारी मगर सबसे अच्छी बात ये रही कि ट्रक चालक जब ट्रक को कंट्रोल नहीं कर पाया और फ्लाई ओवर से ट्रक नीचे गिरने लगा उसी दौरान ट्रक चालक ने छलांग लगा दी हाला कि ट्रक चालक को भी मामूली चोट लेगी है और इसके एलामा इस हाथसे में दो और लोगों के घायल होने की खबर है जिनका इलाज नजदी की अस्पताल में चल रहा है हाथसा इतना भयानक था कि ट्रक की टंक की फटने की वज़े से सडक पर डीजल फैल गया और जिसकी वज़े से आवा गमन में भी काफी देरी हुई और काफी ट्राफिक जांग की स्थिती भी उत्पन रही तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंग ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें